नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश है आज के मुख्य समाचार। पिता के साथ पान बेचने वाले संकेत सरगर ने कॉमनवेल्थ गेम्स में देश के लिए पहला मेडल जीत लिया है। वेट लिफ्टिंग के 55 किलो वेट कैटेगरी में उन्होंने सिल्वर मेडल अपने नाम किया। संकेत के पिता महादेव सरगर महाराष्ट्र में सांगली के मेन मार्केट में पान और चाय की दुकान चलाते हैं। संकेत भी पापा के कामों में हाथ बटाते हैं। मध्य प्रदेश के देवास की बेटी दिशा रेड्डी ने भारत के लिए पहला कांस्य पदक जीता। दिशा डीपीएस स्कूल की ट्वेल्थ की छात्रा हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से इंदौर के नवनिर्वाचित महापौर पुष्यमित्र भार्गव और श्रीमती जूही भार्गव ने निवास कार्यालय पर सौजन्य भेंट की। मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान मंत्रालय में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उज्जवल भारत उज्जवल भविष्य पावर दो में माननीय प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi जी से जुड़े और उनके संबोधन का श्रवण किया। मध्य प्रदेश के जबलपुर, ग्वालियर, बुंदेलखंड और बघेलखंड में बारिश का दौर जारी है, लेकिन भोपाल इंदौर में ब्रेक लगा हुआ है। राजधानी भोपाल में शनिवार सुबह मौसम जरूर बदला, लेकिन तेज बारिश के चांस नहीं है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो 2 अगस्त से नया सिस्टम एक्टिव हो रहा है। इसके बाद न सिर्फ भोपाल इंदौर बल्कि पूरा प्रदेश भीगेगा। शहर सरकार का गठन शनिवार को हो गया और Rewa Collector मनोज पुष्प ने नवनिर्वाचित महापौर अजय मिश्रा सहित पार्षदों को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। शहर के पद्मधर पार्क में शपथ ग्रहण कार्यक्रम आयोजित किया गया। छिंदवाड़ा में पति पत्नी ने दो बच्चों के साथ मिट्टी का तेल डालकर आग लगा ली। पति पत्नी की मौत हो गई, बेटी की हालत गंभीर है, बेटा खतरे से बाहर है। घटना बालाजी नगर इलाके की। सुबह पाँच बजे विनोद पाठक, पत्नी कंचन पाठक, बेटे प्रतीक पाठक और बेटी अर्पणा पाठक के साथ सामूहिक आत्महत्या का प्रयास किया। पुलिस के मुताबिक शुरुआती जांच में आर्थिक दिक्कत की वजह सामने आ रही है। विनोद कोऑपरेटिव बैंक से रिटायर्ड थे। भोपाल के Maulana Azad National Institute of Technology के एक इंजीनियरिंग स्टूडेंट उद्देश्य अहिरवार उम्र 22 साल ने पेड़ पर फंदा लगाकर सुसाइड कर लिया। शनिवार सुबह उसकी लाश पेड़ पर लटकी मिली। पुलिस मामले की जांच कर रही है। खुदकुशी की वजह सामने नहीं आई है। पुलिस मामले में जांच कर रही है। शिवराज सरकार में मंत्री विश्वास सारंग ने कांग्रेस सोनिया गांधी को पत्र लिखा है। कहा, दिग्विजय सिंह को बनाए गुंडा कांग्रेस का अध्यक्ष। भोपाल जिला पंचायत का मुद्दे पर हुई भिड़ंत। इंदौर में कोरोना पेशेंट्स की संख्या में उतार चढ़ाव का दौर जारी है, जबकि मौतें भी अब बढ़ने लगी हैं। शुक्रवार को 90 पॉजिटिव पाए गए, जबकि एक बुजुर्ग की मौत भी हुई है। चार दिनों में कोरोना से तीन मौतें हो चुकी हैं। प्रदेश में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के दो सौ अट्ठाईस नए केस आए हैं, वहीं दो सौ तिरसठ मरीज ठीक हुए हैं। वर्तमान में प्रदेश में कुल एक्टिव केस एक हज़ार पाँच सौ पचपन, संक्रमण दर दो दशमलव अट्ठासी प्रतिशत और रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव साठ प्रतिशत है। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।